दिल्चस्प, यह क्या है? मैं चाहती हूँ कि आप लोग मेरे लिए डोनट बनाए यह क्या जाएगा? यह सबसे डार्ग डोनट होगा? मैं अपनी प्यारी पोती के लिए कुछ भी करूंगी मुझे लगता है एक विशेश उपकरन में डोनट बनाना बहुत सुरिधा जनक और तेज है हमें बस वहाँ बैटर डालना होता है ओ हाँ, मैं भी ऐसा कर सकती हूँ, पर मेरे डोनट स्रंगीन होंगे क्योंकि ऐसा करना बहुत अधिक मज़ेदार होता है तुम्हारे आइडियाज भी ना तुम लोग कुछ से कुछ करते रहते हो बेकार, देखो असली डोनट कैसा होना चाहिए वे काले हैं, लेकिन वे शायद सबसे स्वादिश है काला रन लाल के साथ सबसे अच्छी से जाता है इसलिए मैं अपनी डोनट पर लाल ग्लेज लगाऊंगी और फिर मैं उपर से थोड़ा सफेद जोड़ूंगी तब यह और भी सुन्दर हो जाएगा ठिंग, तुम्हे मेरी मदद करनी होगी मेरे लिए अभी एक गहरी कतोरी लाओ मैं उसमें स्ट्रॉबेरी सिरप डालूंगी हाँ, यह ठीक रहेगा फिर मैं इसे सिरिंज में डालूंगी किसलिए? अब तुम खुदी सब देखोगे दादी, क्या आप ट्रिक देखना चाहती है? देखिए, मेरे पास खून की एक पूरी सिरिंज है किसी भूरे हाथ में को इस तरह क्यों डराती हो? मुझे लगबग दिल का दोरा बढ़ गया था ओ, चलो, यह सिर्फ सिरप है मैं आपकी बोती की खातिरिय कोशिश कर रही हूँ मैं चाहती हूँ कि वरना केबल स्वादिस्ट बलकि सुन्दर डोनट्स का स्वाद ले हाँ, अगर कोई उन्हें मेरे पास लाता तो मैं पक्का भी होस हो जाती अब मैं तुम्हें दिखाऊंगे कि सामाने डोनट्स कैसे दिखने चाहिए सबसे पहले उन्हें काला बनाने की बिल्कुल जरुवत नहीं है और सुन्दरता के लिए थोड़ा पाउडर चीनी काफी होगा बस, देखो यह कितना सुन्दर हो गया सुन्दर तो मेरे डोनट्स हैं इसे तो बस देखकर ही मन खुश हो जाता है लेकिन उन्हें और भी मज़ेदार बनाने के लिए थोड़ा थोड़ा चमकीला स्प्रिंकल्स क्यों न जोड़े हाला कि पहले मुझे इस बेकार जार को खोलना होगा उफ, चलो खुलो ओ रेवेका तुमने जार खोला अब तुम खोदी चमकीली दिख रही हो माई ने यह रखता है कि डोनट्स तयार है मारगो एक विनर चुनने का समय है मैंस्डे ने अपने ही अंदाज में डोनट्स बनाया है थोड़ी दराम में दीख रहे हैं लेकिन वास्ता में बहुत साधिस है और सिरप के साथ सिरेंज एक बड़ी आईडिया है दादी, अब मैं आपके डोनट्स खाने जा रही हूँ मैं जूट नहीं बोलूँगी, यह बस ऐसे ही है बहुत साधरन ओ, लेकिन रेबेका के डोनट्स ज़्यादा दिलचस्प लग रहे है मुझे आसा है कि उनका स्वाद भी अच्छा होगा चलो, खाकर देखती हूँ यह सबसे स्वादिश डोनट्स हैं, जिने मैंने कभी चखा है बधाई हो बहन, तुम जीत गई धन्यवाद मार्गो, I love you वेंस्डे, एक बुढ़ी अरत को ढराना बंद करो इस राउंड में सबको मेरे लिए कॉक्टिल बनाना होगा स्वादिश और सुन्दर, यह मैं कर सकती हूँ मुझे कोई दिक्कत नहीं है ठीक है मुझे जीतना है और अगर मुझे जीतना है, तो मुझे वैसा कॉक्टिल बनाना होगा जो मार्गों को सबसे ज़्यादा पसंद हो जैसे कि मैं टॉक्सिक वेस्ट कैंडिस से शुरुवात कर सकती हूँ लेकिन मुझे लॉलीपॉप की जरुवत नहीं है मुझे यह कैंडिस लिक्विड रूप में चाहिए यह कहूं तो मुझे उन्हें पिंग लाना होगा तैयार यह तैयार हो गया अब कैंडिस किटल जोडने का समय है इसमें कोई शक नहीं है कि इन कैंडिस को हर कोई पसंद करता है लेकिन पहले उन्हें रंग के अनुसार अलग करने की जरुवत है ताकि हमारे रंगीन और स्वादिस्ट कप के बीच खूप सूर्टी से इन्हें रखा जा सके पहले थोड़ा खा लेती हूँ और अब यह स्प्राइट का समय है यह कॉक्केल का आधार होगा पर अब इसे अपने हाथों से खोलना लगभगा संबभ है मुझे इसके लिए अपने हेर पिन का उप्योग करना होगा ओह यह क्या गिला और मीठा बेचारी रेविका मैं ठीक हूँ मैंने बस स्प्राइट शावन लिया लेकिन यह इतना ही नहीं है विप्श्रिम के बिना किस थरका कॉक्टेल और थोड़ी कैंडी कोई नुकसान नहीं पहुचाएगी ताडा मेरा मास्टरफीस तयार है तुम कितनी अच्छी प्रतियोगी हो लेकिन तुम्हारे कॉक्टेल बिल्कुल हेल्दी नहीं है और मार्गो को विटामिन की जर्वत है इसलिए कॉक्टेल जहां तक हो सके उप्योगी होना चाहिए सब्जियों में विटामिन सबसे अधिक होते हैं तो क्यों ना सिर्व सब्जी कॉक्टेल बनाया जाए देखो, सारी सब्जियों को एक साथ मिला कर पीज देना है बहुत अच्छी खुश्बू आ रही है मुझे यकीन है मार्गो को ये बहुत पसंद आएगा मुझे शक है मैं स्ट्राबेरी सिर्व के साथ अपना कॉक्टेल बनाना शुरू करूंगी मैं उन्हें एक गलास में डालूंगी ताकि ये तुरंट और अधिक सुन्दर हो जाए फिर इस प्राइट एक्सिल में जाएगा जिसे मैं हरे सिर्व की मदद से खोड़ा सजाऊंगी थिंग मुझे फिर से तुम्हारे मदद की जर्वत है मेरे लिए थोड़ी विप टिन चुराओ किसी दिन मैं इस थिंग को तोड़ दूँगी ये बहुत धरावना है हाँ और उसने मेरी क्रीम चुरा ली धन्यबाद तुमने सब ठीक किया और वे सिर्फ मजाग कर रहे हैं आखिरकार अब मैं कॉक्टेल पी क्रीम डालूंगी और बेशाक इसे गमी आईट से भी सजाओंगी मेरी राय में बहुत अच्छा त्यार हुआ है मारगो अब बताओ किसका कॉक्टेल सबसे स्वादिस्ट है वेंस्डे हमेशा की तरह सबसे औरिजनल पीच तुमने एक बहुती स्वादिस्ट कॉक्टेल त्यार किया है गमी कैंडी तो सोने पर सुहागा है खास करके आख दाडी, क्या आपने फिर से सबसियों का मिक्सर मेरे लिए त्यार किया है तुम्हें पता है, मैं इसे बरदास नहीं कर सकती यह खिनोना है और मेरी बहन फिर से कुछ कूल लेकर आई है चलो चक कर देखी किसका स्वाद कैसा है खमाल है रेवेका, तुमने फिर से जीत हासिल कर लिया हुरे, चिंता मत करो किसी दिन तुम भी लखी होगी इस बार स्वादिश पास्ता के साथ मुझे सर्प्राइस करो मेरे पास कुछ आईडियाज है दादी, सोमाद, यह खाना पकाने का समय है पास्ता, आसानी से, मेरी पोती के लिए पास्ता बनाने से आसान कुछ भी नहीं है क्या आप जानते हैं कि मुझे कैसे पता चलेगा कि बरतन में पानी गर्म है क्या थिंग मेरी मदद करेगी इसे कभी भी घर पर ना दो रहा है क्योंकि इस थिंग को गर्मी बिल्कुल भी मैसूस नहीं होती है हाला कि यह अभी भी उसके लिए अच्छा नहीं है खरीद कर लाया वो पास्ता बोरिंग है मैं उन्हें खुद क्यों नहीं पकाती मेरे पास आटा है आच्छी हाँ अब सभी के पास आटा है गुस्सा मत करो दादी मैंने इसा जान बुचकर नहीं किया है अब हमें आटा गुनने की जरुवत है और इसके लिए हमें आटे में कचांडा मिलाना होगा और फिर इसे अच्छी से गुन्द लेना है अहां इस तरह से यह तयार हो गया अब आधार तयार है और आटे को रंग देने का समय है ताकि नूडल्स, रंगीन और चमकदार हो जाए आगे अब हमें एक विशेश मशीन में आटा रोल करना होगा और फिर इसे पास्ता की तरफ काट लेंगे तो मेरा रंगीन पास्ता जल्दी तयार हो जाएगा यहां तक कि स्टोर से खरीदी गई पास्ता को भी प्यार से पकाया जा सकता है हाला कि भाब के कारण मैं कुछ भी नहीं देख पा रही रेवेका क्या मैंने केचप जादा डाल दिया नहीं दादी आपने तीसे अभी तक खोला भी नहीं था मैं भी क्या करती रहती हूँ आहा कितना भयानक है वेंस्टे देखो आम तरपर तुम इस तरह का तमासा पसंद करती हो रेवेका नैपकिन के लिए धन्यवाद मैं पास्ता बनाना जारी रख पाऊंगी पस मुझे नूडल्स में थोड़ा सौस डालना ही बचा है यह स्वादिश लग रहा है दादी आप बहुत अच्छा कर रही है स्वादिश लेकिन कितना बोरी क्या पास्ता को और दिल्चस बनाना चाहते हैं हम उन्हें काला रंग देना होगा हाँ इस तरह से दादी ने मुझे दिल्चस पाइडिया दिया है कैचप और आप के साथ मेरे हिस्से को डराबना क्यों न बनाया जाए आपको या आइडिया कैसा लगा यह बहुत डराबना है मैं वह नहीं खा पाऊंगी मेरे रंगिन पास्ता की बात ही कुछ और है मुझे उमीद है कि मारवो इसे पसंद करेगी वेंस जे क्या तुम डराना बन करोगी खाना फिर से बहुत दिल्चस्प है लेकिन यहाँ कोई पास्ता नहीं है दादी लेकिन आपने कैचप के साथ क्लासिक पास्ता बनाया है यह बहुत स्वादिश्ट है तुम मेरी प्यारी बच्ची हो पताने रेवेका फिर से क्या लेकर आई है मुझे उमीद है कि यह पास्ता ना किवल सुन्दर है बल्कि स्वादिश्ट भी है मैंने खास करके तुम्हारे लिए त्यार किया है रेवेका तुम फिर से जीत गई हो हुरे आज मैं लखी हू वेंस्टे मैं लगबख भूल गई मैं खास करके तुम्हारे लिक हेर पिल लाई थी मुझे लगता है तुम पर बहुत अच्छा लगेगा मैं ऐसी चीजों को नहीं पहनती इस बार मेरी लिए सीजर सलाथ त्यार करो आसान मैं सलाथ बना सकती हूँ मैं कोशिश करूंगी सीजर सलाथ के लिए सबसे जरूरी चीट सलाथ के पत्ते और चिकन है जाहिर है क्रुटोंस नहीं छोड़ना है जो वैसे मेरे लिए खाना बहुत मुश्किल है क्योंकि वे बहुत कड़े है और अधिक चीज क्यों नहीं ग्रेट करके मिलाए मुझे पता है कि मार्गो उसे पसंद करती है मैं मार्गो के लिए एक हरा भरा ट्रीट बनाऊंगी यह सीजर नहीं होगा लेकिन मुझे लगता है वो लंबे तनों पर मेरे खाने वाले फून को पसंद करेगी मैंने कितना प्यारा मेड़क त्यार किया है आए देखिए कि आपने इस बात क्या त्यार किया है रेविका, तुम वास्तो में कुछ अच्छा लेकर आई हो लेकिन इसका स्वाद सामानि साधरन सब्जियों की तरह ही है पर मैंने काफी मेनत की है यहाँ दादी स्वादिष सीजर सलाद बनाना जानती है और आज कोई अफ़ाद नहीं है, यह बहुत स्वादिष्ट है वेंस्डी, क्या यह ओलिप्स है? मुझे यह बिल्कुल पसंद नहीं है दादी, आपकी चीत पर बधाई आखिरकार, मैं कब से इसका इंजार कर रही थी? ऐसा लगता है कि दादी और बहन अच्छा समय बिता रहे है खेर, बाते बहुत हो गई अब यह पता लगाने का समय है कि हमारे हीरोस के लिए कौन सा डेश इंजार कर रहा है बर्गर, वाह, खेर, क्या हम सभी हमारी नई चुनोती के लिए तेयार है तो चलो शुरू करते है दादी बर्गर बंस के साथ शुरू करती है हाँ, टोस्टेट बंस ज़्यादा स्वादिस होते है अब हमें मीट कीवा चाहिए सादी कीमा के गूले बनाती है और उन्हें फ्राइं पैन में डालती है एक स्प्याचुला के साथ उसे दबाती है इस तरह से और कटलेट तेयार है और अब स्वादिस चीज का एक टुकड़ा और हाँ, टमाटर के बिना किस तरह का बर्गर? और उपर से एक प्याज और एक बंद भी वाँ, दादी ने इतनी जल्दी काम का सामना किया बहुत बढ़िया काम दादी अब बहन की बारी है ऐसा लगता है कि साधारन बंद से यहां काम नहीं चलेगा क्या, एक डोनट? वाँ, कितना स्वादिस्ट है बहन डोनट को दो हिसों में काटती है और आप चॉकलेट यह कितना मीठा है लेकिन बहन के पास कुछ और है ओ, यह खट्टा जेल है यह बहुत स्वादिस्ट है लेकिन बहुत खट्टा अब मार्शमेलो डालते है थोड़ा गमी कैंडी और बेरी सिरप क्यो नहीं? अब हम अपने चमसकारी बर्गर को एक बन के साथ कवर करते है ओ, कितना सुंदर है ऐसा लगता है दादी ने भी अपनी पोती के काम की सराना की लेकिन वेंस्टे को सर्प्राइस करना इतना आसान नहीं है हम हमेशा की तरह बन्स के साथ शुरू करते हैं बेशक काले रंग के साथ एक कटलेट फ्राइ किया इस तरह वाँ, वेंस्टे चीज के टुकड़े के साथ क्या कर रही है वाँ, ये चीज अब कितना अच्छा लग रहा है खिरे का एक टुकड़ा वाँ, मानों बर्गर के मुँ में जीव हो लेकिन किसी चीज की कमी है ये अच्छा है कि वेंस्टे के बगल में हमेशा एक हाथ होता है जो किसी भी समस्या में मदद करेगा गमी आखे ऐसा लगता है कि वेंस्टे को यही चाहिए अरे, सावधा अंदादी हाथ किसी को कोई हानी नहीं पोचाता है आप बर्गर में आखे डालते है वाव, बस इस मॉंस्टर को देखो यह बहुत डरावना है लेकिन फिर भी बहुत स्वाधिस दिख रहा है लेकिन कौन सा बर्गर सबसे स्वाधिस्ट होगा? अब हम पता लगाएंगे मार्गो, चलो जल्दी करो ओ, मैं कितनी भूखी हूँ यह बर्गर कुछ अलग सा दिख रहा है चलो खा कर देखती हूँ स्वाधिस्ट, मुझे यह पसंद आया तो अब आगे क्या है? और यह रहा मेरा पहला बाइट ची, क्या यह प्याज है? क्या गरवड है? यह बर्गर वाण नहीं है जिसकी मुझे जरुवत है तो हमारे पास यहाँ क्या है? वाँ, यह मेरे फेवरेट कैंडी है डोनट के साथ गामी यह मेरे स्वाध के ही साथ का है खेर, यह विजेता चुनने का समय है और बस यह, यह बर्गर हाँ, यह हमारा विजेता है वाँ, वेंस्डे को बधाई क्या यह सिर्फ मुझे लग रहा है यह वेंस्डे के चेरे पर एक मुस्कान है वेंस्डे मुस्कुरा रही है वाँ, ऐसा लगता है कोई शर्मा आ गया है ऐसा लगता है कि बेहन और ठिंक एक दुसरे की भाषा समस्ते हैं ओ, यह ठिंक के अपनी जगा पर जाने का समय है और यह हमारे प्रतियोग्यों के लिए एक नया डिश बनाने का समय है होट चॉकलेट इस स्वादिस ड्रिंक को कौन पसंद नहीं करेगा मुझे उमीद है, सभी तयार है आगे बढ़ो दादी सबसे पहले फिर से बनाना शुरू करती है दादी एक सॉस पैन में दूट डालती है अब खोको पाउडर तो लाना नहीं भूलना है अरे हाँ, चॉकलेट का एक बार स्वाद को और भी बढ़ियां बना देगा यह कितना मीठा है दादी ने अपने सिगनेचर मंग में होट चॉकलेट डाली बहुत बढ़ी हैं दादी ऐसी होट चॉकलेट किसी को भी गर्म कर देगी आप बहन के बारी है अरे सावधान तो आप सभी चॉकलेट खा सकते हैं हाँ, दादी सही है चीनी को थोड़ा ही डाला जाना चाहिए इस तरह से ओ, ओ, वा क्या कर रही है हाँ, बस इस मीठा पसंद करने वाली लड़की को देखो दादी को चीनी की इतनी मात्रा कभी पसंद नहीं आती खेट, अब दूप डालने का समय है साभान रहो उफ, हाँ, बहन को सपस्ट्रूप से अधिक चौकस रहनी की जरुवत है तो, आप सभी सामगरी खर्च कर सकते हैं अब थोड़ा डाई वाव, देखो यह कितना सुन्दर है यह क्रीम बहुत रहीन है अब थोड़ा मीठा स्प्रिंकल इसे कहते हैं सर्वी बहन ने अपना बेस्ट प्रदर्शन किया है लेकिन यह इतना ही नहीं है फाइनल टाच, विप्ट क्रीम और मार्शमेलो है वाव, देखो यह कितना सुन्दर है हाँ, बहन ने अपना बेस्ट प्रदर्शन किया है वेंस्डे अब तुम्हारी बारी है यहाँ एक उप्यूक्त बग की जर्वत है थिंक, हम यहाँ तुमारी मदद के बिना नहीं कर सकते ओ, कितना धराबना है दादी, बेतर होगा कि आप अपनी सेहत का ध्यान रखे वेल्सडे अपने मग में चॉकलेट डालती है यहाँ विप्ट क्रेम है बेडी सिरफ, बढ़िया और यहाँ हरीबो के गमी कैंडीज है ओ हाँ, इस अनूठी सर्विंग को देखो होट चॉकलेट तयार है क्यों? वाँ, यह बढ़िया है यह स्वादिस्ट है मुझे यह पसंद है ओ, यह दादी के होट चॉकलेट है बढ़िया यह क्या है यह अजीब लग रहा है लेकिन चाक कर देखती हूँ बुरा नहीं है और जीत होती है हाँ, बेहन इस राउंड में तुम जीतती हो ऐसा लगता है कि हमारे हीरोज एक नई चुलाती के लिए तयार है इस बार उनके लिए क्या इंजार कर रहा है वाव, यह फ्रेंच फ्राइज है इस वेंजन को पकाने और परोशने के कई तरीके हैं अब हम यह पता लगाएंगे कि हमारे हीरोज कौन सा तरीका अपनाएंगे बेशक आलू को पहले छिलना होगा वाव, क्या हो रहा है वाव, बेहन ने आलू छिलने का एक बहुती अलग सा तरीका चुला है दादी दुखी है लेकिन वो अपनी प्यारी पोती पर कैसे नाराज हो सकती है अब आपको आलू लेना है बस या बेहन एक विशेश चाकू से आलू कारती है चरा देखो यह कितना खुबसरत निकला यह कुछ रंग जोडने का समय है वाव, कितना चमकिला रंग तेल डाले और हमारे रंगीन आलू को फ्राइंग पैन में डाल सकते है बढ़िया गर्म तेल के साथ आपको हमेशा बहुत सावधान रहना चाहिए अरे, ध्यान से हम अपने रंगीन आलू को एक प्लेट पर खुबसूरती से फैलाते है बहन ने इतने खुबसूरत रंगीन फ्रेंच प्राइस तयार किया है दादी किसी भी डिश का अधिक क्लासिक संस्क्रण पसंद करती है और कभी-कभी क्लासिक संस्क्रण सबसे अच्छा होता है है ला? ओ हाँ, फ्रेंच प्राइस और कैचप ये स्वाध बचपन से सभी के लिए जाना पहचाना है इससे बेहतर और क्या हो सकता है? बढ़िया काम दादी तो, वेंच जे इस बार हमें किस तरह से सर्प्राइस कर रही है? वेंच जे के फ्राइस पहले से ही तयार है ऐसा लगता है कि कुछ बहुती अलग सर्विंग हमारी लिए इंजार कर रही है ओ, यह क्या है? अर नहीं, ऐसा लगता है कि वेंच जे ने गलत तरफ रंग स्प्रे कर दिया है दादी, बेहतर होगा आप अपनी आखों को ढख ले यह सीन कमजूर दिलवालों के लिए नहीं है हम कहां थे? ओ हाँ, फ्रेंज फ्राइस वेंच डे ने फ्राइस को काले रंग में रंग दिया है वा, यह कितना सुन्दर है ऐसा लगता है कि वेंच को वेंच डे की डिश पसंद आई है अब देखते हैं कि मार्गों को यह सब कितना पसंद आता है अच्छा, तो हमारे पास यहां क्या है? ओ, क्या यह आलू थोड़ा जला हुआ नहीं? नहीं, यह स्वाद बुरा नहीं है और कैचप के साथ? बैस सूपर ओ, मुझे लगता मैं रूप नहीं पाऊंगी और आखिरी टुकरे तक सब कुछ खाऊंगी स्वादिश्ट, अब अगला प्रतिभागी बुरा नहीं है लेकिन यह इस तरह से भी स्वादिश्ट होगा खैर, बाई बाई आलू मैं तुम्हें पूरा खाऊंगी बढ़िया, लगता है मैंने काफी खा लिया है लेकिन अभी भी एक तीसरा कोर्स बाकी है कितने सुन्दर सुन्दर आलू है यह बहुत स्वादिश्ट है ला जवाब आखिरी टुकड़ा चिंता मत करो, मैं ठीक हूँ